Hello friends, welcome to Kuheli Ki Duniya. आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आज है मंडे और मंडे को फिर से लेकर चली आई हूँ एक Motivational story. और आज का जो story है वो इतना ही Inspirational है कि आपको क्या बताऊं। एक ऐसे माँ और बच्चे की कहानी जिससे हम सभी बहुत ही इंस्पायर होंगे। और ये माँ ने अपने बच्चे की परवरिश ऐसे की कि वह बच्चा बड़ा होकर सारे पृथ्वी को रोशनी दिखाया। तो आशा करती हूँ कि आपने सही गेस किया होगा कि वो बच्चा कौन है। तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी।
तो दोस्तों, आज की कहानी है महान वैज्ञानिक Thomas Alva Edison और उनके माता की। Thomas Alva Edison तब प्राइमरी स्कूल में पढ़ा करते थे। एक दिन स्कूल के एक टीचर ने Thomas Alva Edison को एक मुड़ा हुआ कागज दिया और कहा कि ये ले जाकर अपनी माँ को दे देना। एडिसन घर आए और अपनी माँ को वह कागज देते हुए कहा कि टीचर ने यह आपको देने को कहा है। माँ ने वो कागज ले लिया और उसे लेकर वो पढ़ने लगी। पढ़ते पढ़ते उनके आंखों से आंसू बहने लगे। एडिसन ने अपनी माता से पूछा कि माँ, इस कागज में ऐसा क्या लिखा है कि आपके आंखों से आंसू बह रहे हैं? एडिसन की माताजी अपने आंसुओं को पोंछते हुए बोली, इसमें लिखा है कि आपका बेटा बहुत ही होशियार है और हमारा स्कूल नीचे स्तर का है, यहाँ अध्यापक भी बहुत शिक्षित नहीं है, इसलिए हम इसे नहीं पढ़ा सकते। इसे आप अब स्वयं ही शिक्षा दें। उस दिन के बाद से माँ खुद उन्हें पढ़ाने लगी और माँ के ही मार्गदर्शन में एडिसन पढ़ते रहे, सीखते रहे। कई वर्षों बाद एडिसन की माताजी गुजर गई, मगर तब तक एडिसन बहुत ही बड़े और महान वैज्ञानिक बन चुके थे और उन्होंने फोनोग्राफ और इलेक्ट्रिक बल्ब जैसे कई महान आविष्कार कर लिए थे। एक दिन फुर्सत के क्षणों में वह अपने पुरानी यादगार वस्तुओं को देख रहे थे। तभी उन्होंने अपनी अलमारी भी खोली और उसी के कोने में एक पुराना खत देखा।
खत को देखते ही वो उत्सुकतावश उसे खोलकर पढ़ने लगे। ये वही खत था जो बचपन में एडिसन के शिक्षक ने उन्हें दिया था। उन्हें याद था कि कैसे उन्हें स्कूल में ही अत्यधिक होशियार घोषित कर दिया गया था। लेकिन यह क्या? पत्र पढ़कर एडिसन अचंभे में पड़ गए। उस पत्र में लिखा था, आपका बच्चा बौद्धिक स्तर पर काफी कमजोर है, इसलिए उसे अब स्कूल ना भेजें। इसे पढ़ते ही एडिसन की आँखों से आँसू झरने लगे। वह घंटों रोते रहे उस दिन। और फिर उन्होंने अपनी डायरी में लिखा, एक महान माँ ने बौद्धिक स्तर पर काफी कमजोर बच्चे को सदी का महान वैज्ञानिक बना दिया। तो दोस्तों, आज की कहानी से हमने क्या सीखा? जीवन में हम क्या हैं, कैसे हैं, यह महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन अगर अपने ऊपर माँ की ममता और प्यार हो तो बच्चा कैसा भी क्यों ना हो, उस बच्चे का भविष्य और नियति को बदला जा सकता है। माँ की ममता और प्रेम में परवरिश होने वाले बच्चे महान व्यक्ति बन सकते हैं। हम अक्सर हमारे बच्चे की थोड़ी भी कोई बुराई कर दे तो टूट पड़ते हैं, बच्चों को डांटने मारने लगते हैं। लेकिन दोस्तों, हमें Thomas Alva Edison की मदद से यह सीखना चाहिए कि हम अपने बच्चों को कैसे मोटिवेट करें। हम अगर अपने बच्चों को सही तरीके से मोटिवेट करें, दूसरों की बातों में कान ना दें और उससे और उससे इन्फ्लुएंस होकर बच्चों पर रिएक्ट ना करें, बच्चों को सही तरीके से मोटिवेट करते रहें, तो आगे चलकर हमारा बच्चा भी किसी न किसी फील्ड में ज़रूर कामयाब होगा।